Hello everyone, welcome to tech Sharmit. आज के सेशन में हम एक और एग्जांपल देखेंगे जिसमें हम Qshell के थ्रू एक directory को क्रिएट करेंगे। बट इस केस के लिए हम Qshell Qshell command directly execute नहीं करने वाले, उसकी जगह पर हम एक ऐसा cl program बनाएंगे जो खुद से एक कमांड को एग्जीक्यूट करेगा और directory को क्रिएट करेगा। ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कई बार आपको कंडीशंस ऐसी मिलेंगी जहाँ पे आपका कोई एक ऐसा cl program होगा जिसके थ्रू हमें कोई directory को क्रिएट करना होता है, तो उस उन सिचुएशंस में आप इस प्रोग्राम का यूज़ कर सकते हो। तो अब हम देखते हैं कि कैसे directory बनती है। बट हो सकता है आपको अभी ये नहीं पता कि directory एक्चुअल में होता क्या है, तो उसको समझाने के लिए मैं आपको फटाफट से एक Qshell command run करके दिखाता हूँ। अगर हम यहाँ पे QSH लिखते हैं और एंटर हिट करते हैं तो ये कुछ इस तरह से स्क्रीन आती है। इस पे हम ls लिख सकते हैं। ls क्या करता है, जितने भी फाइल और डायरेक्टरीज हमारे सिस्टम पे होते हैं उनको शोकेस करता है, एक लिस्ट कर देता है। तो यहाँ करते हैं एंटर, तो ये देखो ये कुछ फाइल्स हैं, ये ये directory वन जो है वो directory है, dir one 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 ये भी एक directory है। ठीक है, तो ये तो हो गई हमारी directory, और वैसे ही हमारे पास होती है फाइल्स। अब क्वेश्चन है कि ये तो हमारे पास जो ऑलरेडी क्रिएटेड है वो शो हो रही है, तो हम अपने प्रोग्राम के थ्रू इनको कैसे क्रिएट कर सकते हैं। अब सेम चीज को अगर आप वेरीफाई करोगे वर्क लिंक से, वर्क एल एन के, और एंटर हिट करोगे तो उस केस में आपको एक लिस्ट मिलेगा। ये देखो, है ना, इस लिस्ट में देखो यहाँ पे लिखा हुआ है टाइप में directory, S T M F, stream file जो होती है। पेज डाउन करने पे आपको ये सारे दिखेगा, जैसे टेस्ट डी I R है वो एक directory है। तो हो सकता है आपने I F S में भी इसको यूज़ किया हो कि I F S के थ्रू हम कैसे, जब हमने I F S या एक्स एम एल पार्सिंग के सेशंस कवर किए थे तब हमने देखा था कि कैसे directory हम यहाँ पे बनाते हैं, उन directory में कुछ डेटा स्टोर करते हैं। जैसे ये लास्ट अगर आपने सेशन फॉलो किया हो जब हम एक्स एम एल पार्सिंग पढ़ रहे थे तो उस टाइम पे हमने एक ये directory बनाई थी और उस directory में इन फाइल्स को स्टोर किया था। तो ये एक पूरा पैटर्न मैंने बता दिया आपको कैसे वेरीफाई करते हैं directory को वर्क लिंक के थ्रू या QSH command के थ्रू। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अगर आपको कोई इंटरव्यू में पूछता है कि what is directory, तो आप उसको सिंपल टर्म्स में बता सकते हो कि directory एक फोल्डर होता है। ठीक है, आप लोगों ने हो सकता है लाइनक्स पे वर्क किया हो तो लाइनक्स के टर्म्स में बोले या Qshell के टर्म्स में बोले तो ये directory is nothing but a folder where we keep our files. ठीक है, तो directory क्या होता है, एक ऐसा फोल्डर होता है जहाँ पे हम हमारी फाइल्स को स्टोर करते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने Tech Sharmit नाम से एक directory बनाया हुआ है और जब हम यहाँ पे ऑप्शन फाइव लेते हैं तो ये सारे फाइल्स हमारे को यहाँ पे शो करके दिखाएगा, मतलब ये स्टोर्ड है यहाँ पे, यहाँ पे शो हो रहा है। फिर अगर आप इसको देखोगे तो इसमें जो भी डेटा स्टोर्ड है वो आपको एज it is दिख जाएगा।
ठीक है, तो ये क्या हो गया, डायरेक्टरी। तो ये तो हो गया बिल्कुल एक इंट्रोडक्शन की डायरेक्टरी क्या होती है, कैसे हम उसको वेरीफाई कर सकते हैं, कहाँ से हमारे को उसका टाइप पता चलेगा और एल एस कमांड के थ्रू कैसे लिस्ट डाउन करेंगे। अब बात आती है कि प्रोग्राम से कैसे बनाएंगे, क्योंकि हम एक डायनेमिक बनाने वाले हैं, है ना। डायनेमिक मतलब आप जो भी डायरेक्टरी का नेम दोगे वो वही क्रिएट कर देगा। ठीक है, तो उसको देखने के लिए यहाँ पे हम प्रोग्राम वॉक थ्रू करते हैं। रन क्यू एस एच नेम से मैंने एक प्रोग्राम बनाया हुआ है, इसको हम देखते हैं। ठीक है, तो ये प्रोग्राम किस लिए है, to create directory using Q shell command. अब सबसे पहले जैसा मैंने आपको बताया कि हम डायनेमिक बना रहे हैं, तो उस केस में हम क्या करेंगे, एक पैरामीटर रिसीव करेंगे। तो पैरामीटर रिसीव करने के लिए आपको लिखना पड़ेगा पीजीएम और उस पर आपको लेना पड़ेगा F4। जैसे ही आप F4 लोगे तो वो आपसे एक वेरिएबल मांगेगा जिसको वो कंसिडर करेगा इनपुट पैरामीटर। तो यहाँ पे मैंने m percent D I R name लिख दिया। ठीक है, डी I R name मतलब डायरेक्टरी नेम। तो ये हमारा जो पैरामीटर होगा वो as a input parameter work करेगा। ठीक है, ये तो हो गया पैरामीटर। अब इस पैरामीटर को यूज करने के लिए पहले हमें इसे डिक्लेयर भी करना पड़ेगा। तो डिक्लेयर करने के लिए आपको लिखना पड़ेगा D C L F four, और एफ फोर करने के बाद में आपको यहाँ पे एक वेरिएबल का नेम देना है जो सेम होगा आपके इनपुट पैरामीटर वाले वेरिएबल से मैच करता हो, क्योंकि आप इसी वेरिएबल को एज इनपुट पैरामीटर कंसिडर कर रहे हो। तो आप यहाँ लिखोगे M percent D I R name, type हो गया स्टार कैर, स्टोरेज हो गया ऑटो, और लेंथ हमने इसकी सेट करी है टेन। तो ये हमने क्या किया, एक वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया जिसका लेंथ है टेन और टाइप वो है कैरेक्टर। तो इस पैरामीटर को हम रिसीव करेंगे अपने cl program से। फिर हमने एक डीसीएल से एक और वेरिएबल बनाया जिसमें हम कमांड बिल्ड करेंगे। तो वहां पे हमने लिख दिया M percent command star char star auto और टू फाइव टू फाइव सिक्स। इस वेरिएबल का नेम क्या है, कमांड है। और इसके बाद में हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे स्टोरेज में सेट कर रहे हैं, जो इसका टाइप है वो कैरेक्टर है और जो स्टोरेज है वो है स्टार ऑटो, लेंथ 256 के साथ। ठीक है, अब करते हैं एंटर। तो हमने दो वेरिएबल डिक्लेयर कर लिए। अब हम करेंगे सेट, अब हम सेट करेंगे कमांड को। तो उसके लिए आप लिखोगे C H G var F four. F four लेने के बाद में आपको यहाँ पे कमांड पुट करनी होती है। तो कमांड क्या है हमारी, M K D I R space slash home slash Sharmit. ठीक है, इतना पोर्शन क्या हो गया, ये एक देखोगे आप इसको कोट में, तो ये पोर्शन क्या इंडिकेट कर रहा है, एक कमांड इंडिकेट कर रहा है। एम के डी आई आर मतलब make directory, M K D I R make directory, कहाँ पर वो लोकेशन दे दी स्लैश होम स्लैश sharmit. उसके बाद में कोट को क्लोज कर दिया। क्यों? क्योंकि इसके बाद वाली जो वैल्यू है वो हम प्रोग्राम पैरामीटर से ले रहे हैं। तो उसको इससे अपेंड करने के लिए, कॉन्कैट करने के लिए आप इस तरह से दो पाइप सिंबल यूज करोगे।
pipe pipe और उसके बाद में n percent D I R name. तो ये क्या करेगा, इस लोकेशन पे एक डायरेक्टरी को मेक करेगा, क्रिएट करेगा और उस डायरेक्टरी का नेम क्या होगा, जो भी वेरिएबल से हम रिसीव करेंगे। तो अगर मैं आपको यहाँ पे इस चीज़ को लिख के, या मैं एक बार बाद में आपको क्यू एस एच पे भी ये रन करके दिखा दूंगा, ठीक है, तो और आपको और भी क्लियर हो जाएगा। बट अभी हम क्या कर रहे हैं, हमने mkdir लिखा, स्लैश स्पेस दिया, बिल्कुल एज इट इज़ लिखना है, स्पेस दिया, स्लैश होम स्लैश sharmit और डबल कॉन्कैट पाइप सिंबल से कॉन्कैट किया, किससे, डी I R name से, और फिर कर देंगे एंटर। तो ये कमांड हमारी रेडी है। अभी कमांड रेडी हो गई। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखो प्लस अपने आप आ गया क्योंकि लाइन चेंज हुआ है, अदरवाइज कोट के बाद में सीधा ये डबल पाइप सिंबल और M percent D I R name था। कमांड रेडी है, अब हम करेंगे इसको एग्जीक्यूट। तो एग्जीक्यूट करने के लिए आप लिखोगे S T R Q S H command end P G M, ठीक है। एंड पी जी एम मतलब जो पैरामीटर हमने लिया था उसको यहाँ पे हम प्रोग्राम को मतलब एक तरह से एंड कर रहे हैं यहाँ पे। तो ये हो गया हमारा प्रोग्राम रेडी। इसको करते हैं इस फाइल से सेव और एग्जिट। 14 ऑप्शन कंपाइल किया, चाहो तो आप डीबग भी कर सकते हो, बट अभी स्ट्रेट फॉरवर्ड प्रोग्राम है तो मैं इसको डीबग पे नहीं सेट कर रहा। यहाँ आप करोगे सी एफ फोर, क्योंकि अगर आप डायरेक्टली कॉल करोगे तो ये एरर आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमने प्रोसीजर मतलब इस पैरा इसमें पैरामीटर डिक्लेयर किया है बट वो प्रोवाइड नहीं किया, तो उसके लिए सी लिख के एफ फोर प्रेस करना है। यहाँ पे आप जो भी नेम दोगे उस नेम से आपकी डायरेक्टरी क्रिएट हो जाएगी। तो हम बनाते हैं D I R T Sharmit, ठीक है, इस नाम से हमने एक डायरेक्टरी बना दी D I R T Sharmit और कर दिया एंटर। एंटर करा, अब चेक करते हैं कि वो बनाया नहीं, तो उसके लिए आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पे दो ऑप्शन है, या तो क्यू एस एच से देख लेते हैं, क्यू एस एच किया और यहाँ पे करेंगे एल एस, तो आपको एक फाइल मिलेगी D I R T S H A R M I. I क्यों आया? क्योंकि हमने आपको ध्यान होगा प्रोग्राम में वेरिएबल बनाया था तो वो टेन करेक्टर का ही बनाया था और यहाँ पे वो उससे एक्सटेंड हो रहा था, इस वजह से वो ट्रिम हो गया। तो वो कोई इशू नहीं है, आप चाहो तो वेरिएबल का लेंथ भी बढ़ा सकते हो बाद में, ठीक है। बट जो हमारी फाइल थी, जो डायरेक्टरी थी वो क्रिएट हो गई, फाइल नहीं डायरेक्टरी। अब सेम चीज़ को अगर आपको वेरीफाई करना है वर्क एल एन के से, तो आप यहाँ लिखोगे work L N के एंटर, पेज डाउन करोगे तो यहाँ पे आपको वो डायरेक्टरी दिखनी चाहिए, ये रही D I R T Sharm M I. तो ये क्या हो गया, एक डायरेक्टरी बन गई, एक फोल्डर बन गया। आप चाहो तो इसके अंदर और फाइल्स क्रिएट करके रख सकते हो। ये फोल्डर है बस एक सिंपल, है ना। अब जैसे मैंने आपको बताया था mkdir work कैसे करता है, वो एक बार आपको नॉर्मल क्यू एस एच पे भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ लिखेंगे mkdir make directory space, यहाँ आप लिखोगे स्लैश home slash Sharmit user name slash, और यहाँ पे हम लिख देते हैं sharmit D I R tech, इस नेम से बना देते हैं और कर दिया एंटर। तो ये देखो क्रिएट हो गया। अब इसको वेरीफाई करने के लिए फिर से एल एस लिखो, तो यहाँ पे आपको दिखेगा Sharmit D I R S D I R tech create हो चुका है। ठीक है, देखा कितना सिंपल था, बस हमारे को कमांड पता होना चाहिए। तो कमांड क्या है, M K D I R space slash home slash Sharmit slash Sharmit D I R tech. ठीक है, और एक इंपॉर्टेंट चीज, जैसा आपको यहाँ पे आपने देखा कि हमने डायरेक्टली इसको हार्ड कोड किया, आप चाहो तो एज इट इज़ ये कमांड कॉपी करके वहाँ से चलाओगे तो हर बार वो क्या करेगा, Sharmit D I R tech name से बनाने की ट्राई करेगा। तो उस केस में क्या होगा, एक बार क्रिएट हो चुका तो दोबारा वो फिर से उसको एक एरर दिखाएगा। कैसे देखते हैं, इसको करेंगे कॉल इसी नेम से। ओके, इसके लिए work M B R P D M करते हैं। अभी जो हमने टी एस sharmit बनाया था, D I R T S Sharmit, एक बार वेरीफाई कर लेते हैं किस नेम से था वो। Q S H L S, जो पहले हमने बनाया था वो था D I R T Sharmit M I तक। तो इसी को वापस ट्राई करते हैं क्रिएट करने का, तो वो देखना क्या एरर देगा। कॉल किया, यहाँ पे क्या, इसको पेस्ट और एंटर कर दिया। तो यहाँ पे एक एरर मिला हमारे को, M K D I R this error found creating directory slash home slash Sharmit D I R tech T S H R M file exist. Reason क्या है, ये फाइल ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है तो आप उसको क्रिएट नहीं कर पा रहे हो। ठीक है, तो इसीलिए हम क्या बनाते हैं, डायनेमिक प्रोग्राम बनाते हैं कि हर बार अगर कोई यूज़र नया नेम देगा तो वो उसको क्रिएट कर देगा, जिस भी नेम से वहाँ पे इसको हार्ड कोड नहीं किया। नॉर्मल कमांड में क्या करते हैं हम, सीधे स्लैश के बाद में फाइल नेम डायरेक्टरी नेम दे देते हैं, बट यहाँ पे जो भी प्रोग्राम पैरामीटर रिसीव करेगा उसी नेम से इस डायरेक्टरी को क्रिएट करेगा। ठीक है, तो ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट था, आपको इसकी कमांड वगैरह सब पता होनी चाहिए और आप इसको प्रैक्टिस भी करो। हो सकता है अभी आपके प्रोजेक्ट में ये चीज़ें वर्क नहीं, काम नहीं आ रही हो, but in future for sure आप ये चीज़ें भी यूज़ करने वाले हो, तो बेटर है आप उसके लिए पहले से प्रिपेयर रहें। तो आज के सेशन के लिए इतना ही था। नेक्स्ट सेशन में बाकी टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। So thank you for watching tech Sharmit.